दोस्तों, मालदीव और तुर्की को आप एक तरीके से जुड़वा देश कह सकते हैं, क्योंकि दोनों देशों में बहुत सारी समानताएं हैं। जैसे कि दोनों देश खूबसूरत हैं, इससे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन दोनों देशों की ज़्यादातर जो पॉपुलेशन है वो भी मुस्लिम है। इसके अलावा दोनों देशों की जो अर्थव्यवस्थाएं हैं वो इस समय पूरी तरीके से टूरिज्म पर टिकी हुई है। जी हाँ, टूरिज्म के अलावा इन दोनों देशों के पास और कोई रास्ता नहीं है पैसा कमाने का। छोटी मोटी इंडस्ट्री है, लेकिन अर्थव्यवस्था का एक बड़ा हिस्सा टिका हुआ है टूरिज्म पर। लेकिन इसके अलावा एक खास बात यह है कि मुस्लिम पॉपुलेशन होने के बावजूद ये दोनों देश एक वाहिद ऐसे मुल्क हैं जो कि डेमोक्रेटिक हैं, यानी कि यहाँ पर चुनाव होते हैं, राष्ट्रपति चुने जाते हैं और उसके बाद संसद भी बैठती है, यानी कि पार्लियामेंट बैठती है, जो कि एक यूनिक बात है। लेकिन इसके अलावा एक खास बात यह है कि दोनों देशों के जो राष्ट्रपति हैं वो हद से ज़्यादा कट्टरपंथी हैं और पूरी तरीके से अपने देश को कट्टरपंथी बनाने में भी लगे पड़े हैं। और इतना ही नहीं, सबसे मज़ेदार बात तो यह है कि दोनों देशों की अर्थव्यवस्थाएं, इकोनॉमी इस समय तबाही के दौर से गुजर रही हैं। एक देश मालदीव है जो अपना बजट तक तैयार नहीं कर पा रहा, पैसे की इतनी कमी है, तो दूसरी तरफ तुर्की है जो कि इस समय 60-70% के इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई दौर से गुजर रहा है। और इसे देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मैंने क्यों कहा था कि ये दोनों देशों को आप जुड़वा कह सकते हैं, क्योंकि दोनों देशों में बहुत सारी समानताएं हैं, मुसीबतें भी इनकी एक जैसी हैं। लेकिन अब इसमें एक और इजाफा हो चुका है। जी हाँ, आज ही खबर निकलकर सामने आई है, आप अपनी स्क्रीन पर देखिए कि तुर्की के जो होटल हैं, रेस्टोरेंट हैं और जो इनके टूरिस्ट प्लेस हैं वो आधे खाली हो चुके हैं। इतना ही नहीं, तुर्की का जो मेन शहर है ना इस्तांबुल, वो तो फिर भी आधा भरा हुआ है। इसके अलावा जो बाकी के इनके शहर हैं, टूरिज्म प्लेस हैं, वो तो आधे भी नहीं भरे हुए। और इस वजह से तुर्की के जो होटल मालिक हैं, जो छोटे-छोटे बिजनेसमैन हैं, इसके अलावा जो रेस्टोरेंट मालिक हैं, वो इस समय भयंकर नुकसान उठा रहे हैं, क्योंकि इनकी पूरी अर्थव्यवस्था, पूरी इकोनॉमी टिकी हुई है टूरिज्म पर। लेकिन इससे इतना करारा झटका लगा है जिसकी वजह से इनकी टूरिज्म इंडस्ट्री की रीढ़ की हड्डी टूट चुकी है। और इसका कारण कौन है? ग्रीस। जी हाँ, यूरोप की ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन यानी कि यूरोप की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक ग्रीस ने इनके ज़्यादातर जो टूरिस्ट हैं वो छीन लिए हैं। इस समय चाहे भारत के टूरिस्ट हों, यूरोप के टूरिस्ट हों, अमेरिका के टूरिस्ट हों, यहाँ तक कि चीन के भी टूरिस्ट हों, सब के सब तुर्की को छोड़कर रुख कर रहे हैं ग्रीस को। और इसका कारण है तुर्की का अड़ियल रवैया, इनका घमंडीपन। इन्होंने घमंड के चक्कर में भारत को अपना दुश्मन बना लिया, चीन को अपना दुश्मन बना लिया और अमेरिका यूरोप को भी अपना दुश्मन बना लिया है, जिस वजह से इन तमाम देशों के लोग बायकॉट कर रहे हैं तुर्की का और इसके कट्टर दुश्मन ग्रीस का रुख कर रहे हैं और उसके टूरिज्म को बढ़ावा दे रहे हैं। अब आप कहोगे कि यार तुर्की ने इतने सारे दुश्मन कैसे बना लिए, तो बहुत ही आसान है, ये सब कुछ पिछले चार साल में हुआ है। मैं फटाफट तीस सेकंड में आपको रिमाइंड करवा देता हूँ। सबसे पहले अमेरिका को नाराज इसलिए कर दिया क्योंकि रूस के साथ दोस्ती बढ़ा ली। यूरोप के देशों में इनका बायकॉट इसलिए हुआ क्योंकि इन्होंने यूरोप को धमकी देना शुरू कर दिया कि या तो हमें पैसे दो, टेक्नोलॉजी दो, वरना जो सीरिया अरब देशों से तमाम रिफ्यूजी आ रहे हैं उन्हें हम भरना शुरू कर देंगे और ज़बरदस्ती यूरोप में घुसा देंगे, जिससे कि आपके देशों में तबाही मचेगी। ये लोग ज़बरदस्त क्राइम करेंगे, आपके देशों में विरोध प्रदर्शन करेंगे, आपके देश का सत्यानाश करेंगे। इसे देखकर यूरोप के लोगों को लग रहा है कि तुर्की और उनका कट्टरपंथी राष्ट्रपति रेचेप तैयब एर्दोगान हमें ब्लैकमेल कर रहा है, इन्हें सबक सिखाने की ज़रूरत है। बात करें भारत चीन की, तो भारत इसलिए नाराज है क्योंकि ये लोग अपनी अकड़ में आकर पाकिस्तान और कश्मीर का मुद्दा उठाते हैं, जबकि कश्मीर से इनका कोई सरोकार नहीं है। बात करें चीन की, तो ये उइगर मुसलमानों का मुद्दा उठाते हैं, इसलिए चीन में बायकॉट हो रहा है। यानी कि देखा जाए तो वर्ल्ड वाइड बायकॉट हो रहा है इस समय तुर्की का। और तुर्की को सबक सिखाने के लिए दुनिया भर के लोग ना सिर्फ इनका बायकॉट कर रहे हैं, बल्कि इनके जो कट्टर दुश्मन हैं, जो इनका पड़ोसी देश है ग्रीस, उसका समर्थन कर रहे हैं, वहां विजिट कर रहे हैं, जिससे कि ग्रीस की कमाई हो रही है, ग्रीस मजबूत हो रहा है। और आपको याद होगा कि कुछ ऐसी ही घटना से कुछ महीने पहले घटी थी मालदीव के साथ। इनके यहाँ भी एक कट्टरपंथी राष्ट्रपति आ गया था जो भारत के खिलाफ अनाप शनाप बोलता था। भारत के लोगों ने बायकॉट किया, सबक सिखाया और आज नतीजा ये है कि ये अपने घुटनों पर हैं, भारत से टूरिस्ट भेजने की मांग कर रहे हैं। यानी कि एक बात तो तय है कि दोनों देशों की समानताएं बहुत ज़्यादा है और इनकी मुसीबतों की जड़ भी एक है, इनका राष्ट्रपति।